दोस्तों, लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ राउंड ब्रेड की रेसिपी शेयर की थी, जो हमने बिना अवन बनाया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी ब्रेड बहुत ही अच्छी बनी है, बहुत ही सॉफ्ट बनी है और बाज़ार से भी अच्छी बनी है। तो अगर आप पहली बार मेरी चैनल पर आए हो तो वो रेसिपी ज़रूर देखिएगा। तो आज इसी राउंड ब्रेड का यूज़ करके हम बहुत ही फेमस streetfood बनाएंगे, जो कि Surat का बहुत ही फेमस streetfood है, जिसका नाम Rimzim Sandwich है। तो आज हम वही बनाएंगे। तो सैंडविच को बेक करने के लिए मैंने यहाँ पर ओडी इको बेक नॉनस्टिक लाइनर्स लिए हैं। तो इसमें इस तरह के सभी साइज़ में लाइनर्स मिलते हैं, तो आपको जो साइज़ में लेना हो आप ले सकते हो। और इस लाइनर्स का यूज़ हम अवन में भी कर सकते हैं, स्टीमर में भी कर सकते हैं और तवा पर भी कर सकते हैं। तो ये हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप चाहे तो आसानी से ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर इस तरह की पिज़्ज़ा बनाने वाली जाली ली है, तो उसी पर हम ओडी इकोबेक लाइनर लगा देंगे, ताकि बेक होते समय हमारी जाली भी ख़राब ना हो और हमारी सैंडविच भी बहुत ही अच्छे से बेक हो। तो यहाँ पर हमने इस जाली को रेडी कर लिया है। अब हम सैंडविच के लिए मसाला बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक टमाटर को बारीक कट कर लिया है। तो उसी के साथ हम एक उबले हुए आलू को भी मैश कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर थोड़ी सी सब्जियाँ ली है, जिसमें एक कप जितनी बारीक कटी हुई पत्ता गोभी है, एक बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और एक बारीक कटा हुआ गाजर है। तो सभी सब्जियों को हम उसी के साथ ऐड करेंगे। अब एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर ऐड करेंगे, नमक स्वादानुसार, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और यहाँ पर मैंने होममेड शेजवान सॉस लिया है, क्योंकि बिना अनियन गार्लिक बाहर बहुत ही कम मिलते हैं इस तरह के सॉस, तो मैंने शेजवान सॉस भी घर पर बनाया है। अगर आपको रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट करके बोल सकते हो, तो वो रेसिपी भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो दो बड़े चम्मच जितना हम शेजवान सॉस भी ऐड करेंगे और आधी टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और दो चीज़ क्यूब को कद्दूकस करेंगे। आप चाहे तो इसमें लहसुन की चटनी और बारीक कटे हुए प्याज भी ऐड कर सकते हो। और सभी मसालों और सब्जियों की मात्रा आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और अगर आप इसे बिना चीज़ के बनाना चाहते हो तो आप इसे पनीर के साथ भी बना सकते हो, तो उसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा लगेगा। अब इसे हाथ से ही इस तरह से अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर मैं चाट मसाला ऐड करना भूल गई थी, तो आधी टीस्पून चाट मसाला भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमारा बहुत ही डिलीशियस सैंडविच बनाने के लिए मसाला रेडी है। अब हमने जो जाली रेडी कर ली थी उसी के ऊपर राउंड वाला ब्रेड रखेंगे। अब ब्रेड पर हम अच्छे से बटर स्प्रेड करेंगे।
और अगर आपके पास इस तरह का राउंड ब्रेड नहीं है तो आप नॉर्मल वाले ब्रेड से भी ये सैंडविच बना सकते हो। और अगर आपके पास पिज़्ज़ा की जाली नहीं है तो आप इसे डिश में भी रख सकते हो। दो चम्मच शेजवान सॉस ऐड करेंगे और थोड़ा सा मेयोनीज ऐड करेंगे और इसे अच्छे से स्प्रेड करेंगे। अगर यहाँ पर आपके पास तंदूरी मेयो हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हो। अब हमने जो मसाला बनाया था, वो इस पर अच्छे से लगाएँगे। और हमने जितना मसाला बनाया है, उसमें से इस तरह की दो सैंडविच बनाई जा सकती है। तो यहाँ पर हमने मसाला अच्छे से लगा दिया है। अब एक चीज़ क्यूब को भी कद्दूकस करेंगे। दोस्तों, अगर आपको चीज़ पसंद नहीं है तो आप इस सैंडविच को पनीर के साथ बनाइएगा तो वो भी बहुत ही टेस्टी लगती है। ज़रूरी नहीं है कि हमें इतना सारा चीज़ इसमें ऐड करना है, लेकिन अगर हम कभी-कभी इस तरह की सैंडविच खा लेते हैं तो इसमें कोई हर्ज भी नहीं है, क्योंकि इस तरह का खाना हम रोज़ खाना पसंद नहीं करते। अगर हमें कुछ नया खाने का मन करे तब हम इसे टेस्ट के लिए बना सकते हैं। अब समान विधि से हम दूसरा लेयर भी कर लेंगे। तो सेकेंड लेयर में यहाँ पर मैंने चीज़ ऐड नहीं किया है, लेकिन अगर आपको प्रॉपर स्ट्रीट स्टाइल बनाना हो तो आप यहाँ पर भी चीज़ ऐड कर सकते हो। अब उसी के ऊपर एक ब्रेड और रख देंगे और बटर स्प्रेड करेंगे और थोड़ा सा चीज़ कद्दूकस करेंगे और थोड़ा सा मेयोनीज भी ऐड करेंगे और ओरेगेनो और चिली फ्लेक्स से गार्निश करेंगे। तो यहाँ पर हमारी Rimzim Sandwich बेक होने के लिए रेडी है। तो आज इस सैंडविच को मैं ग्रिल करूँगी। तो मैंने अवन को 10 मिनट के लिए प्रीहीट कर लिया है। अब 10 मिनट के लिए इसे ग्रिल मोड पर बेक करूँगी। तो 10 मिनट के बाद आप देख सकते हो कि हमारी सैंडविच बहुत ही अच्छे से बन गई है। और सच में दोस्तों, इतना सारा चीज़ ऐड करने के बाद ये सैंडविच बहुत ही डिलीशियस बनी है। और फिर से मैं कहती हूँ कि चीज़ की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो और अगर आप चाहे तो इसे बिना चीज़ भी बना सकते हो। और अगर आपके पास अवन नहीं है तो आप इसे नॉर्मल आयन तवा पर भी बहुत ही आसानी से बना सकते हो और वो भी बिना चीज़ बना सकते हो। तो वो सैंडविच भी बहुत ही अच्छी बनेगी। और हमने इस ब्रेड को घर पर बनाया है तो अगर हम इसे आयन तवा पर इस तरह से सेकेंगे तो ये सैंडविच बहुत ही क्रिस्प और अच्छी बनेगी। और मुझे दोनों सैंडविच में से ये तवा वाली सैंडविच ज़्यादा अच्छी लगी थी। तो आप दोनों तरह से इस सैंडविच को बना सकते हो। अब सैंडविच को हम कट करेंगे। और सच में दोस्तों, इस तरह की सैंडविच लाइफ में एक बार खानी चाहिए। सच में ये बहुत ही डिलीशियस बनी है और बहुत ही अच्छी लगती है। तो दोस्तों, आज की आसान सी रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने Dharmis Kitchen को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर दीजिएगा, ताकि ऐसी ही आसान सी रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुँचे। और वीडियो को LIKE, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं धर्मी फिर मिलूँगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।